नमस्कार, Money Guru के इस खास पेशकश में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ Swati Raina. कहीं आप अंतर्राष्ट्रीय बाजार में ओवर डाइवर्सिफाइड तो नहीं हैं? ग्लोबल बाजार में उथल-पुथल और सेबी के एएमसीज के लिए विदेशी निवेश फिर से शुरू करने के बीच हम आपको आज बताने वाले हैं विदेशी बाजार में कितना एक्सपोजर आपको लेना चाहिए और ये भी समझेंगे कि म्यूचुअल फंड में घरेलू बाजार के साथ-साथ अंतर्राष्ट्रीय बाजार का भी एलोकेशन किन funds में है। तो विदेश में कितना निवेश है आपके लिए सही, आपके पोर्टफोलियो के लिए अच्छा, इस पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ है खास मेहमान, परिचय करा दें, Optima Money Managers के MD Pankaj Mathpal. पंकज जी, बहुत स्वागत करते हैं हम आपका आज के इस शो में। international investing को लेकर लोगों की उत्सुकता बहुत ज्यादा हमेशा से बढ़ी रहती है क्योंकि एक नया फ्लेवर है, विश्व के अलग-अलग बाजारों का एक जो मिश्रण पोर्टफोलियो में आता है उससे फायदा भी होता है। अभी एक हालिया मैं आपसे पूरी तस्वीर और सूरत समझना चाहती हूँ कि अभी इंटरनेशनल निवेश अब अगर किसी को अभी करना है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि ग्लोबली भी काफी ज्यादा उतार चढ़ाव हमें देखने को मिल रहा है, यूएस के मार्केट्स हो गए, एशियन मार्केट्स में भी, घरेलू बाजार में तो है ही उठा पटक, तो अभी अंतर्राष्ट्रीय बाजार में निवेश करना सही है?
स्वाति, गुड इवनिंग। देखिए, आपने सही सवाल पूछा कि अब क्योंकि सेबी ने जो रेस्ट्रिक्शन लगाया हुआ था वो हटाया है और इसकी वजह से ये सवाल निवेशकों के मन में है कि क्या उन्हें इन्वेस्टमेंट शुरू कर देना चाहिए। अब क्योंकि डाइवर्सिफिकेशन के लिए जरूरी है कि जिस तरह से आप घरेलू funds में इन्वेस्ट करते हैं, वहीं साथ में थोड़ा निवेश अगर आपका इंटरनेशनल funds में भी हो तो ये बेहतर रहेगा लॉन्ग टर्म में। क्योंकि हम जब बात करते हैं विदेशी निवेश की तो स्पेशली हम बात करते हैं गूगल, अमेजोन, इस तरह की कंपनीज की, फेसबुक वगैरह की, आपका इन्वेस्टमेंट इस तरह की कंपनीज में भी रहेगा जिसका फायदा लॉन्ग टर्म में आपको मिलेगा। तो अब ये जानना जरूरी है कि पहली बात, क्या आपने पहले से ही इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो क्या आपको उसे बदलाव करना चाहिए, या आपने इन्वेस्टमेंट नहीं किया है इंटरनेशनल funds में और आपको करना चाहिए। और तीसरी बात, हो सकता है कि आपने डोमेस्टिक फंड में इन्वेस्ट किया हो और वो डोमेस्टिक फंड अपने पोर्टफोलियो का कुछ हिस्सा इंटरनेशनल शेयर्स में इन्वेस्ट कर रहा हो। तो इन बातों के आधार पर आपको तय करना होगा। तो डेफिनेटली यदि आपका नजरिया लंबे समय का है तो आपको अपने पोर्टफोलियो में डायवर्सिफिकेशन के लिए थोड़ा सा हिस्सा, मतलब 10% 15% एलोकेशन आपको टोटल पोर्टफोलियो का इंटरनेशनल funds में करने के बारे में सोचना चाहिए। लेकिन ये ओवरऑल है तो आप ध्यान रखें कि यदि आपने किसी डोमेस्टिक फंड के जरिए ऑलरेडी एक्सपोजर लिया हुआ है तो उसके इसमें जरूरत नहीं है। और साथ ही ये भी जानना जरूरी है कि किस कंट्री के स्टॉक्स में आपका इन्वेस्टमेंट है, क्या यूएस वाले स्टॉक्स में है या फिर चाइना या ताइवान इस तरह के funds में है, तो वो उसको भी आपको समझना चाहिए, को समझना चाहिए।
ओके, अभी जो हाल फिलहाल में जो सवाल हमारे पास आ रहे हैं पंकज जी, वो ये है कि सेबी ने चलिए बोल तो दिया है कि एएमसी से आप फिर से फॉरेन स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि हमें मालूम है कि सब पूरी इंडस्ट्री के लिए सात बिलियन डॉलर की लिमिट है और अगर मैं गलत नहीं हूं तो हर एक एमसी एएमसी की वन बिलियन डॉलर की है पंकज जी?
जी बिल्कुल, यहाँ पे अपनी लिमिट है आ, अलग से, और टोटल ओवरऑल लिमिट जो है वो
हाँ, एक एक बिलियन डॉलर की लिमिट है। हाँ, total limit seven billion dollar की है। अब क्योंकि वो टोटली ब्रीच नहीं हुई, हमने बहुत करेक्शन देखा है इंटरनेशनल मार्केट्स में भी, तो इसलिए अब उन्होंने बोला चलिए आप फिर से आप इन्वेस्ट करना शुरू कर दीजिए। अब जो बहुत सारे प्रोमिनेंट म्यूचुअल फंड हाउसेज है, चाहे वो आदित्य बिरला हो या फिर फ्रैंकलिन टेम्पल्टन हो, मिराई एसेट है, पीजीआईएम है, इन्वेस्को है, निप्पॉन इंडिया है, आ, उनमें से कईयों ने आ, फिर से निवेश शुरू कर दिया है। आ, और इनफैक्ट कुछ जो स्कीम्स हैं जिनका कुछ हिस्सा, जैसे पराग पारिख स्कीम है जिनका कुछ हिस्सा इंटरनेशनल स्टॉक्स में भी इन्वेस्ट करता है, वहां पर लोगों में कंफ्यूजन है कि ये जो लिमिट ब्रीच होने का उनके या जो ये जो लिमिट लगी थी सेबी ने लगाई थी, कल को क्या पता वो लिमिट जो लिमिट है वो ब्रीच हो जाए और एक बार फिर से उनके निवेश को उन्हें रोकना पड़े और एएमसी बोले कि अभी हम दोबारा से नहीं ले रहे हैं नया निवेश, तो वो क्या करेंगे? तो अभी इन्वेस्टर्स को करना क्या चाहिए जिनका एक्सपोजर किसी ना किसी तरीके से इंटरनेशनली है?
बिल्कुल स्वाति, पहली बात यह है कि जो लिमिट है सेबी ने लिमिट बढ़ाई नहीं है, लेकिन क्योंकि कुछ रिडेम्पशन आया या मार्केट में गिरावट आई जिसकी वजह से थोड़ा सा हेडरूम खाली था, तो इसके लिए सेबी ने दोबारा से ये परमिशन दे दी कि आप यानी कि म्यूचुअल फंड हाउसेस जो हैं वो इंटरनेशनल स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, और इस वजह से इन्वेस्टर को चॉइस मिल गई कि वो अब जिन एएमसीज ने शुरू कर दिया है वहां पर वो इन्वेस्ट कर सकते हैं।
हम्म।
तो अगेन जैसा आपने कहा कि भविष्य में फिर से क्योंकि हेडरूम जो है फिर से बढ़ जाएगा, फिर से इन्वेस्टर इन्वेस्ट करेंगे और ये जो फंड हाउसेस हैं वो अगर स्टॉक्स बाय करते हैं इंटरनेशनल स्टॉक्स तो फिर से वो लिमिट पूरी हो जाएगी और फिर शायद दोबारा से रोकना पड़े जब तक कि सेबी लिमिट को ना बढ़ा दे। तो ये तो समझ लीजिए कि टेम्परेरी रहेगा इस तरह का अरेंजमेंट जब तक सेबी लिमिट नहीं बढ़ाती है। अब अगर आपने एग्जांपल यहां पर लिया था पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड का, हमने देखा कि पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड ने इस लिमिट यानी कि ये जो सेबी का रेस्ट्रिक्शन था उसको हटने से पहले ही इन्वेस्टमेंट लेना शुरू कर दिया था। उसकी वजह यह है कि वो एक डोमेस्टिक फंड है जो कि थोड़ा हिस्सा अपने पोर्टफोलियो का इंटरनेशनल स्टॉक्स में इन्वेस्ट करता है। तो उन्होंने क्या कहा था कि यदि सेबी लिमिट नहीं बढ़ाती है तो जो नया पैसा आएगा इन्वेस्टर का उसे हम डोमेस्टिक मार्केट में ही इन्वेस्ट करेंगे। तो ऐसे केस में क्या होगा यदि हम पराग पारिख फ्लेक्सी कैप की या हम निपॉन इंडिया फ्लेक्सी कैप या पीजीआईएम की बात करें, जहाँ पर इन funds का एलोकेशन इंटरनेशनल स्टॉक्स में है, तो यदि वो लिमिट नहीं बढ़ती है और उनकी लिमिट पूरी हो जाती है तो इस केस में जो नया इन्वेस्टमेंट आएगा इन्वेस्टर्स से वो डोमेस्टिक मार्केट में इन्वेस्ट होगा। तो यदि हम पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड की बात करें कि उनका करंट एलोकेशन जो है वो करीब 25% का है इंटरनेशनल मार्केट में, और कल को यदि नया पैसा इंटरनेशनल स्टॉक्स में इन्वेस्ट नहीं होता है तो ये जो एलोकेशन है वो कम हो जाएगा, रेशो कम हो जाएगा, जिसका फर्क रिटर्न्स पर दिखाई देगा। मैं नहीं कह रहा हूं रिटर्न्स पॉजिटिव या नेगेटिव, बट फर्क आएगा यदि उनके पास रिटर्न्स इंटरनेशनल इक्विटी में इन्वेस्टमेंट की वजह से आए हैं और वो एक्सपोजर कम हो जाएगा तो उसकी वजह से रिटर्न्स पर फर्क पड़ सकता है। तो निवेशकों को ये बात ध्यान में रखनी चाहिए कि उनका ओवरऑल जो पोर्टफोलियो है उसमें कितना एलोकेशन वो इंटरनेशनल funds में चाहते हैं।
बिल्कुल, इनफैक्ट यही अब सवाल आपसे पूछना जरूरी है क्योंकि कई ऐसे घरेलू जो म्यूचुअल funds हैं जिसका जिक्र भी आपने किया, फ्लेक्सी कैप कैटेगरीज के, जिनका इंटरनेशनल बाजार में भी एक्सपोजर है, और हम एक प्योर ग्लोबल फंड भी देखते हैं, वो तो full and full international market पर बेस्ड ही होता है। तो आ, कितने तरीके के funds अवेलेबल हैं? मैं आपसे इसके बाद में जरूर पूछूंगी कि आप कहीं ओवर डाइवर्सिफाई तो नहीं हो गए अपने इंटरनेशनल एक्सपोजर में, उसको रोकने के लिए क्या किया जाए। लेकिन अभी आ, चाहे रीजन स्पेसिफिक हो, चाहे कंट्री स्पेसिफिक हो, चाहे आ, कोई पर्टिकुलर थीम को फॉलो कर रहे हो, आ, ये funds कैसे बाइफरकेट हुए हैं इंटरनेशनल एक्सपोजर में, और कुछ funds के नाम भी जरा एग्जाम्पल के तौर पर बताइएगा।
बिल्कुल, देखिए स्वाति, एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि अगर हम जैसे इंडिया में जब इन्वेस्ट करते हैं तो हम देखते हैं कि क्या मुझे लार्ज कैप में अलग से करना है, मिड कैप में करना है, स्मॉल कैप में करना है, या छोटा अमाउंट है मैं एक मल्टी कैप फंड या फ्लेक्सी कैप फंड में इन्वेस्ट कर दूं और ऑटोमेटिकली वो पैसा मेरा large cap, mid cap, small cap में फंड मैनेजर खुद इन्वेस्ट कर देंगे। तो वही है कि यदि आप एक डोमेस्टिक फंड में कर रहे हैं जहां पर थोड़ा एक्सपोजर आपका इंटरनेशनल में भी है तो वो एक तरीका हो सकता है। लेकिन यदि आपका बड़ा पोर्टफोलियो है, आप चाहते हैं कि नहीं मैं अपने टोटल पोर्टफोलियो का 10% इंटरनेशनल फंड में एलोकेट करूं, तब आप एक अलग से फंड ले सकते हैं। लेकिन स्वाति, आपने जैसा अभी कहा, एक बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि निवेशक जब इंडिया में इन्वेस्ट करते हैं तो ध्यान रखते हैं कि मैं डाइवर्सिफाइड फंड में कर रहा हूं या मैं एक थीमेटिक फंड में कर रहा हूं या फिर मैं लार्ज कैप में या मिड कैप में कर रहा हूं। लेकिन जब बात आती है इंटरनेशनल की तो अधिकतर निवेशकों के लिए इंटरनेशनल फंड मतलब एक ही कैटेगरी मान के चलते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। इंटरनेशनल में भी आपको ये देखना होता है कि क्या आप एस एन पी 500 इंडेक्स में कर रहे हैं जहां पर कि 500 स्टॉक का होराइजन है, या फिर आप किसी नैस्डैक में कर रहे हैं, नैस्डैक 100 में कर रहे हैं, या फिर आप किसी अलग कंट्री का, मतलब ये तो मैं यूएस की बात कर रहा था, हो सकता है कि आप ग्रेटर चाइना फंड में कर रहे हैं या ताइवान फंड में कर रहे हैं, या फिर हो सकता है आप फांग प्लस जिसमें कि सिर्फ 10 स्टॉक्स हैं आईटी रिलेटेड उनमें कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी रिलेटेड कंपनीज हैं। तो आपको इंटरनेशनल फंड्स में इन्वेस्ट करते समय सबसे पहले डाइवर्सिफाइड इंटरनेशनल इक्विटी फंड में करना चाहिए और जहां तक हो सके आप यूएस बेस्ड, क्योंकि यूएस की इकोनॉमी सबसे बड़ी इकोनॉमी है, तो यूएस बेस्ड फंड में करें तो आप नैस्डैक 100 या फिर एस एंड पी 500 फंड में इन्वेस्ट करें तो बेहतर चॉइस होगी। उसके बाद फिर आप, क्योंकि ये इनोवेशन फंड या फिर चाइना फंड, ताइवान फंड जिनका मैंने जिक्र किया, उनके बारे में सोच सकते हैं। लेकिन हम क्योंकि जब शो पे बात करते हैं तो आम निवेशक की बात करते हैं और आम निवेशक के हिसाब से आपको डाइवर्सिफाइड इंटरनेशनल फंड में करना चाहिए। तो जहां तक आपने सवाल पूछा स्वाति, मैं साथ में सवाल भी ले लेता हूं। आपने पूछा कि स्कीम के नाम बताऊं, तो यदि हम बात करें कि इंटरनेशनल फंड जैसे कि ICICI Prudential US blue chip fund या नैस्डैक 100 में, चाहे आप आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल की बात करें या मोतीलाल ओसवाल की बात करें, लेकिन अगर हम कंट्री स्पेसिफिक बात कर रहे हैं तो ऐसे में आपके पास जैसे Edelweiss greater China offshore fund या निप्पॉन इंडिया ताइवान फंड की भी चॉइस है। पर मेरे हिसाब से इस वक्त पर जब ग्लोबल इकोनॉमी भी थोड़ा सा मतलब काफी हद तक प्रेशर में है, तो ऐसे में US based blue chip fund में इन्वेस्ट करना शायद सही रहेगा। और जैसे डीएसपी वर्ल्ड गोल्ड फंड है, ये ऐसा फंड है जो कि गोल्ड माइनिंग कंपनीज के स्टॉक्स में इन्वेस्ट करता है, या कोटक ग्लोबल इनोवेशन फंड, ये इस तरह का फंड है जो कि इनोवेटिव कंपनीज में इन्वेस्ट करता है। और साथ ही यदि हम बात करें कि आपको ऐसे फंड में करना है जिसका निवेश हर कंट्री के स्टॉक्स में हो, तो ऐसी भी चॉइस है। उदाहरण के तौर पर ICICI Prudential global advantage fund of fund, ये एक ऐसा फंड है जो कि दूसरे funds के यूनिट्स में इन्वेस्ट करता है। तो इस फंड के जरिए आपका निवेश यूएस के साथ साथ दूसरी कंट्रीज के स्टॉक्स में भी हो सकता है, तो ये भी आपके पास चॉइस है। लेकिन अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से आप ये तय करें और शुरुआत जहां तक हो सके आप एक डाइवर्सिफाइड इंटरनेशनल फंड प्रीफरेबली जिसका यूएस स्टॉक्स में इन्वेस्ट है उसमें करें। और फिर जैसा मैंने कहा कि जो ग्लोबल funds है जिनका मल्टीपल कंट्रीज में उन्हें कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन इस वक्त पर ये इनोवेशन फंड या फिर ताइवान फंड अलग से इन्वेस्ट करना शायद मेरी राय में सही नहीं रहेगा।
ओके, और लगभग मतलब एक एक्सपोजर की बात करें आ, एक तो आपने बोला कि कोई फंड उसका एलोकेशन देख लीजिए कि कहाँ कहाँ कितना एलोकेशन है, कोई आपके पास घरेलू म्यूचुअल फंड है तो उसमें देख लिया आ, कि कौन से कैटेगरी का कितना निवेश है, कितना एक्सपोजर वो फंड ले रहा है, उससे आपको मालूम चल जाएगा कि ओवरऑल एक्सपोजर आपके फंड में आ, कितना आ रहा है पोर्टफोलियो में किसी पर्टिकुलर कैटेगरी का। आ, दूसरा, एक ओवरऑल एक्सपोजर जब हम कहते हैं इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट का, वो किसी के पोर्टफोलियो में लगभग आप कितना परसेंटेज तक बताएंगे अभी होना चाहिए?
टेन परसेंट के आसपास काफी है। टोटल एक्सपोजर की बात करें तो आपके पोर्टफोलियो का, इक्विटी पोर्टफोलियो का टेन परसेंट एलोकेशन आप इंटरनेशनल में रखें। और जहां तक सवाल है कि डोमेस्टिक फंड के जरिए, तो मान लीजिए कि आप पांच हजार की ही एसआईपी कर रहे हैं और आपने सिर्फ एक ही फंड चुना हुआ है और आपके पोर्टफोलियो मान लीजिए पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड ही है, तो लगभग पच्चीस परसेंट के आसपास एलोकेशन ऑलरेडी आपका इंटरनेशनल में हो रहा है। तो ऐसे में फिर आपको कोई दूसरे फंड को ऐड करने की, इंटरनेशनल फंड को ऐड करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। और जैसा मैंने कहा, अदरवाइज अगर आप एक फंड ऐड करना चाहते हैं, आपके पास डोमेस्टिक में एलोकेशन नहीं है, तो टेन परसेंट मैक्सिमम हो सके तो फिफ्टीन परसेंट, उससे ऊपर एलोकेशन आप इंटरनेशनल में ना करें, क्योंकि हमारे इंडिया की इकोनॉमी में मुझे ज्यादा भरोसा है, यहाँ पर बहुत सारी चॉइसेस हैं, तो ज्यादा इन्वेस्टमेंट आप, आप डोमेस्टिक funds में करें।
हम्म हम्म एक कॉलर से बात कर लेते हैं। हमारे साथ मुंबई से अंजना सराफ शो में शामिल हो चुकी हैं। अंजना जी, बहुत स्वागत करते हैं हम आपका हमारे इस शो में। आप पांच फंड में अभी एस I Ps कर रही हैं, कब से आपने शुरुआत की एस I P करने की और क्या है आपका फाइनेंशियल लक्ष्य?
हाँ नमस्ते मैडम।
नमस्ते।
हाँ मैडम, मैंने ये एसआईपी चालू किया है, पांच एसआईपी मेरा पाँच पाँच हज़ार का जाता है मंथली, और ये अभी मैंने रिसेंटली चालू किया मैडम।
जी जी हम्म हम्म हम्म
और इसमें मैंने जो फंड सेलेक्ट किए हैं वो फंड मुझे ये जानना था कि मेरे ये सारे funds हैं वो प्रॉपर है क्या, परफेक्ट है या मुझे चेंज करने का ज़रूरत है इसमें।
हम्म
और अगर मुझे दस साल बाद में एक करोड़ रुपया चाहिए तो क्या ये पॉसिबल है क्या इस एसआईपी पे या नहीं है?
ओके। आपने जब ये फंड चूज किए अंजना जी, या आपने एक लक्ष्य जब सेट किया, तो आपने तब किसी फाइनेंशियल प्लानर की मदद ली थी या फिर आपने खुद से ये फंड को सिलेक्ट किया?
नहीं नहीं, मेरे रिलेशन से मेरे अंकल ने मुझे बताए थे और मैंने किसी से मदद नहीं लिया मैडम, उन्होंने मुझे सजेस्ट किया तो मैंने चालू किया।
ओके, ठीक है। तो फ्लेक्सी कैप भी है आपके पोर्टफोलियो में, ब्लू चिप फंड भी है, आ, दो फ्लेक्सी कैप है in fact, H D F C top hundred का फंड है, फ्रैंकलिन इंडिया फोकस फंड आपने डाला है।
हाँ मैडम।
थॉट प्रोसेस मैं समझूंगी आपसे।
हम्म।
और आ, दस साल के बाद एक करोड़ रुपए आपको चाहिए, आ, कोई खास वजह?
वजह ऐसा कुछ नहीं है, मेन तो बच्चे का एजुकेशन और मैरिज है, और ऐसा कुछ अलग से कुछ नहीं है।
हम्म ओके, तो आपको लग रहा है एक करोड़ रुपए काफी पड़ेंगे एजुकेशन और शादी के लिए?
अभी बच्चे का रिसेंटली एज फिफ्टीन। हाँ।
ओके, और अपनी रिटायरमेंट प्लानिंग के लिए सोचा आपने कि उसमें भी आपको कुछ प्लानिंग करनी चाहिए कुछ पंद्रह सोलह साल के बाद?
रिटायरमेंट प्लानिंग में इसी में मैं ऐड कर दूँगी, अगर आप सजेस्ट करेंगे तो मैं और इसी में ऐड करके चल पाऊँगी। तो मेरा अभी थर्टी एट का एज है, तो आफ्टर फिफ्टीन इयर्स के बाद मुझे मतलब कितना मिल सकता है, क्या है, तो उस हिसाब से मैं कर सकती हूँ।
हाँ हाँ। ओके, और पच्चीस हजार से अपनी एसआईपी कितनी बढ़ा पाएंगे आप? क्योंकि अगर उसमें रिटायरमेंट का लक्ष्य भी जोड़ना है तो एक ज्यादा एसआईपी की जरूरत पड़ेगी।
हम्म। फोर्टी तक, फोर्टी फोर्टी फाइव तक कर सकती हूँ मैडम।
पैंतालीस तक। अच्छा, आ, आप वर्किंग है क्या अंजना जी?
हाँ, मैं वर्किंग वुमन हूँ।
वर्किंग वुमन है। पंकज जी, कुछ क्लैरिफिकेशन आप भी चाहेंगे अंजना जी से या फिर आ, सारी जरूरतें हैं इनके क्वेश्चन का आंसर देने के लिए?
नहीं नहीं, जो भी था बाकी आपने पूछ लिया है तो क्लेरिफिकेशन तो यहाँ पर है, क्लैरिटी है। अंजना जी, मैं आपको एक दो बातें बताऊंगा। एक तो जो आपकी जो स्कीम्स है उसमें से H D F C top hundred fund जो है उससे आप निकल जाइए, वहां पर एस I P बंद कर दीजिए। बाकी स्कीम ठीक है। आपको यदि एच डी एफ सी की ही स्कीम रखनी है तो मैं आपको सलाह दूंगा कि H D F C Nifty hundred equal weight index fund, इस फंड को आप अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर सकती हैं। तो ये एक बदलाव की जरूरत है। और साथ ही जहां तक ये सवाल है कि एक करोड़ रुपया, देखिए आपको पता है म्यूचुअल funds में जो रिटर्न्स होते हैं वो गारंटीड नहीं होते हैं, लेकिन हिस्टोरिकली जो रिटर्न्स डिलीवर किए हैं म्यूचुअल फंड ने उनको ध्यान में रखते हुए हम कहते हैं कि बारह परसेंट का एवरेज आप मान लीजिए। तो बारह परसेंट का यदि आप कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट मानकर चलते हैं तो आप दस साल में करीब छप्पन लाख रुपए जुटा पाएंगे अपनी पच्चीस हजार रुपए की एसआईपी से, और आपका लक्ष्य है एक करोड़, तो ऐसे में आपको अमाउंट तो बढ़ाना होगा। और यदि आप हर महीने पैंतालीस हजार रुपया इन्वेस्ट करते हैं अभी से लेकर, तो आप एक करोड़ रुपये दस साल में इकट्ठा कर सकते हैं। अब क्योंकि रिटायरमेंट का भी गोल आपका बचा हुआ है, उसको भी ऐड करना है, तो मैं आपको सलाह दूंगा आप शुरुआत पैंतालीस हजार से कीजिए, क्योंकि आपने अभी कहा कि आप करीब करीब इतना कर सकते हैं, तो आप फोर्टी फाइव थाउजेंड से शुरुआत कीजिए। लेकिन हर साल जैसे ही आपकी इनकम बढ़ती है तो उसी हिसाब से आप उस अमाउंट को बढ़ाते रहिए, ताकि ना सिर्फ आपका जो बच्चों के एजुकेशन का गोल है वो पूरा हो, उसके साथ साथ आपका रिटायरमेंट के लिए भी एक अच्छी राशि जुटाई जा सके। तो ये आपको सलाह है, एक स्कीम में बदलाव और अपनी जो राशि है वो फोर्टी फाइव थाउजेंड अभी कर दीजिए और हर साल उसको बढ़ाते जाइए।
ओके, और रिटायरमेंट प्लानिंग के लिहाज से भी अंजना जी जरूर सोचिए। At the age of sixty या अराउंड फिफ्टी फाइव की उम्र तक आपको एक अच्छे रकम की ज़रूरत पड़ेगी। इन्फ्लेशन के हिसाब से आपको उस अमाउंट को कैलकुलेट करने की ज़रूरत है। और अगर एक अमाउंट माइंड में आ जाए दोबारा हम इस हमसे सवाल पूछिएगा, हम अपने एक्सपर्ट से ज़रूर जानेंगे। हरकेश इस वक्त हमारे साथ है, उनसे भी बात करते हैं। हरकेश सिंघल साहब हमारे साथ है नई दिल्ली से। हरकेश जी, बहुत स्वागत करते हैं हम आपका अपने शो में।
आपसे समझना चाहेंगे सर, आप आ, आ, अपना एक सवाल पूछना चाह रहे थे। आपके भाई ने एक ई एल एस एस फंड में निवेश किया था आ, जो कि अनफॉर्चुनेटली अब नहीं रहे। नॉमिनेशन को लेकर कुछ दिक्कतें पेश आ रही हैं। हमारे साथ पंकज मठपाल है, आप अपना सवाल डिटेल में पूछ सकते हैं।
हाँ पंकज जी नमस्ते।
नमस्ते।
हाँ सर, मेरे भाई हेमप्रकाश अग्रवाल ने म्यूचुअल फंड में B O B E L S S ninety six में दो लाख रुपए इन्वेस्ट किया था। ठीक है?
जी।
हम्म।
हेलो?
जी। जी, मैं सुन पा रहा हूँ आपको, हम दोनों सुन पा रहे हैं, आप बोलिए।
हाँ तो वो पिछले साल एक्सपायर हो गए कोरोना की वजह से, और उनकी वाइफ नॉमिनी थी वो भी एक्सपायर हो गई, और सेकंड एप्लीकेंट थे उनके बड़े बेटे वो भी एक्सपायर हो गए एक हफ्ते के अंदर ही।
सर।
अब प्रॉब्लम क्या है कि
जी।
हम्म।
उनके छोटे बेटे के नाम उसको अप्लाई किया था ट्रांसमिशन के लिए,
ओके।
जी।
ठीक है?
हम्म
जी जी।
अब
हम्म हम्म।
मुझे बताइए
अब क्या है कि
ठीक है।
कि अभी जो अमाउंट है वो कितना है, जो दो लाख रुपए इन्वेस्ट किया था, अब वो बढ़कर कितना हो गया है?
हाँ दो लाख से तीन लाख के लगभग हो गया है।
तो देखिए रूल ऐसा है, क्योंकि नॉमिनी बनाया था, जॉइंट एप्लीकेंट भी था, पर समस्या यह है कि अब क्योंकि जिसको नॉमिनी बनाया था वो रहे नहीं और जॉइंट एप्लीकेंट भी नहीं रहे, तो इस केस में इसको माना जाएगा कि यहाँ पर कोई भी नॉमिनी नहीं है।
हम्म।
अब या तो उनके पास विल हो, उन्होंने अगर विल लिखी हो, अपनी वसीयत लिखी हो, तो उस वसीयत की कॉपी लगाई जाएगी ट्रांसमिशन फॉर्म के साथ और डेथ सर्टिफिकेट लगाया जाएगा ताकि ये ट्रांसमिट हो सके, और एक इंडेमनिटी बॉन्ड देना होगा। लेकिन अगर विल नहीं है, बल्कि इसमें अगर विल है तो इंडेमनिटी बॉन्ड की भी जरूरत नहीं है, लेकिन विल नहीं है तो और अमाउंट दो लाख से ऊपर है, जैसा आपने कहा कि तीन लाख के आसपास अमाउंट हो गया है, तो ऐसे में आपको सक्सेशन सर्टिफिकेट जमा करना होगा। और ये जो सक्सेशन सर्टिफिकेट है ये मिलता है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से। तो अब आपको किसी एडवोकेट की मदद से सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, और उसके बाद जब वो सर्टिफिकेट आ जाएगा, उसमें कुछ टाइम लगता है, क्योंकि आपको पिटीशन फाइल करनी होगी, उस पर हियरिंग होगी, उसके बाद में आपको वो लेटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर मिलेगा, सर्टिफिकेट मिलेगा, उसके बाद ही ये ट्रांसफर हो पाएगा। अगर दो लाख से कम का अमाउंट होता तो ये संभव था कि एक, एक इंडेमनिटी बॉन्ड देकर और एफिडेविट देकर यूनिट्स को ट्रांसमिट किया जा सकता था किसी और के नाम पर, लेकिन क्योंकि जैसा आपने कहा कि अमाउंट तीन लाख के आसपास है, तो ये कायदा या कानून यही है कि उस केस में सक्सेशन सर्टिफिकेट जमा कराना होगा।
कुछ और जानना चाहेंगे आप?
हरकेश जी क्लियर है या कोई और डाउट क्लियर करना चाहेंगे?
हाँ, एक चीज मैं पूछना चाह रहा हूँ। अभी एक महीने पहले सेबी ने लिखा था कि ये शेयर ट्रांसमिशन और ये सब कुछ दो लाख से लिमिट पाँच लाख कर दी गई है बिना सक्सेशन सर्टिफिकेट के, क्या ऐसा हुआ है?
हम्म। हम्म।
जी, जी वो शेयर्स के लिए शेयर्स के लिए ऐसा कहा गया है कि पांच लाख की लिमिट अगर आपके फिजिकल फॉर्म में शेयर्स हैं और यदि शेयर डीमैट में है तो पंद्रह लाख, लेकिन म्यूचुअल फंड में अभी तक ऐसा अप्लाई नहीं हुआ है।
हम्म।
म्यूचुअल फंड के लिए जो दो लाख की लिमिट है वही है।
ओके हरकेश जी, उम्मीद करते हैं आपको अपने बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर अभी भी कुछ भी सवाल आपके मन में है आप ज़रूर हमें फिर से लिखिएगा और कोई भी अगर मन में अभी भी सवाल है हम अगले शो में एक बार फिर से आपके उन बचे हुए डाउट्स को पूरा करने की कोशिश करेंगे। लेकिन मुझे लग रहा है काफी हद तक पंकज जी ने आपके सवालों का बहुत क्लैरिटी से जवाब दे दिया है। बहुत धन्यवाद करेंगे पंकज जी, आप हमारे साथ आज के शो में शामिल हुए और एक तो हमने इंटरनेशनल निवेश की बात की और दर्शकों से भी आज हमने बात की और Money Guru में आज के लिए बस इतना ही। रुकते हैं एक ब्रेक के लिए, पर खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। देखते रहिए Zee Business.